जी हाँ, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने सरकारी न्यूज यूट्यूब चैनल पर। तो बहनों, आप सभी के लिए हरियाणा की पच्चीस फटाफट खबरें लेकर आ गए हैं। इन सभी खबरों को जानेंगे विस्तार से हरियाणा की ताजा खबरें हरियाणा के मुख्य समाचार के वीडियो में। अगर आप हरियाणा के किसी भी जिले से इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो पर एक प्यारा सा लाइक कर दे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से एक मेरी शिकायत है, वीडियो तो आप सभी लोग देख लेते हैं पर वीडियो पर ना ही लाइक करते हैं ना ही वीडियो को शेयर करते हैं। तो दोस्तों, आप सभी लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की सबसे पहली बड़ी खबर से। जी हाँ, सबसे पहले जान लेते हैं हरियाणा का कोरोना अपडेट। आपको बताते हैं पिछले चौबीस घंटे में हरियाणा में सत्ताईस सौ अट्ठासी कोरोना के संक्रमित मरीज मिले हैं। वहीं संक्रमितों का कुल आंकड़ा एक बार फिर से एक लाख तिरानवे हजार एक सौ ग्यारह पर पहुंच गया है। वहीं राहत की बात यह है कि हरियाणा में दो हज़ार पंद्रह कोरोना के संक्रमित मरीज ठीक होकर घर भी लौटे हैं। वहीं ठीक होने वालों का आंकड़ा भी एक लाख बहत्तर हजार दो सौ पैंसठ पर पहुंच गया है। वहीं स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक हरियाणा में पिछले चौबीस घंटे में इक्कीस लोगों ने कोरोना से अपनी जान गंवाई है। वहीं मौतों का आंकड़ा भी उन्नीस सौ उन्यासी पर पहुंच गया है। हरियाणा में एक बार फिर से कोरोना के संक्रमित जो एक्टिव केसेस की बात करें अठारह हजार आठ सौ सड़सठ पर पहुंच गई है। छियासी के साथ बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। आपको बता दें कोरोना का असर दिवाली त्योहार पर कारोबार में दर्ज की गई चालीस से बयालीस फीसदी की कमी, तीन सौ करोड़ रुपए के कारोबार का अनुमान। जी हाँ, बता दें फरीदाबाद जिले से बड़ी खबर है, कोरोना का असर दिवाली त्योहार पर भी पड़ रहा है। धनतेरस के दिन बाजारों में खासी भीड़ नजर आई, लेकिन कारोबार में करीब चालीस से पैंतालीस फीसदी तक कमी दर्ज की गई है। दुकानें सज गई थी लेकिन खरीदार गायब थे। शाम होते होते बाजारों में पैर रखने तक की जगह नहीं मिली। लोगों ने सजावटी सामान, कपड़े, बर्तन, गहने, गिफ्ट आइटम और कार व बाइकों की खरीदारी की। जी हाँ, इसी के साथ बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। आपको बता दें एच एस एस सी ने जारी किया है एग्जाम शेड्यूल। वहीं ग्राम सचिव की भर्ती के लिए परीक्षा पच्चीस से सत्ताईस दिसंबर तक होगी। चौदह नवंबर से डाउनलोड कर सकेंगे एडमिट कार्ड। जी हाँ, आपको बता दें हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी एच एस एस सी ने विकास एवं पंचायत विभाग में ग्राम सचिवों की भर्ती के लिए शेड्यूल जारी किया गया है। परीक्षा पच्चीस से सत्ताईस दिसंबर तक दो पारियों में आयोजित की जाएगी। वहीं परीक्षा ओ एम आर सीट पर होगी। अभ्यर्थी चौदह नवंबर से एच एस एस सी की official website admit card download कर सकते हैं। वहीं भर्ती के लिए पिछले साल आवेदन मांगे गए थे। छह सौ सत्तानवे पदों के लिए छह लाख बहत्तर हजार चार सौ एक आवेदन आए हैं, यानी एक पद के लिए नौ सौ चौसठ लाइन में खड़े हुए हैं। जी हां, अगली बड़ी खबर आपको बता दें प्रदेश भर में शराब से अब तक इक्यावन मौतें हो चुकी हैं। जहरीली शराब बनाने में इस्तेमाल होने वाला चौंतीस सौ लीटर एथेनॉल केमिकल बरामद किया गया है। पानीपत से इस वक्त की बड़ी खबर है, जहरीली शराब केस में पानीपत एस I T ने गुरुवार को अंबाला निवासी साइंस कारोबारी मनीष पुत्र अशोक और केमिकल कारोबारी विजय पुत्र ओम प्रकाश को अरेस्ट किया है।
आरोपी विजय से चौंतीस सौ लीटर एथेनॉल के केमिकल बरामद हुआ है। मनीष ये केमिकल सोनीपत के नैना तिहारपुर गांव स्थित अवैध शराब की फैक्ट्री के मालिक नरेश उर्फ नेसी को सप्लाई करता था। जी हां, इसी के साथ अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है। निकिता तोमर हत्याकांड को लेकर के फास्ट ट्रैक कोर्ट में मिलेगी निकिता के हत्यारों को सजा, तीन महीने में आएगा फैसला। फरीदाबाद से बड़ी खबर है, आपको बता दें छह सौ पेज की चार्जशीट और साठ गवाह हैं। फास्ट ट्रैक कोर्ट में रोजाना होगी इसकी सुनवाई। सरेआम की गई थी युवती की हत्या, पुलिस ने की थी फास्ट ट्रैक कोर्ट में सुनवाई की सिफारिश। जी आपको बता दें बहुत चर्चित निकिता तोमर हत्याकांड मामले की सुनवाई फास्ट ट्रैक कोर्ट में होगी। पुलिस की सिफारिश पर कोर्ट ने सुनवाई के लिए मंजूरी दे दी है। ऐसे में अब मामले में जल्द फैसला आने की उम्मीद है, क्योंकि केस की सुनवाई रोजाना होगी। पुलिस ने रिकॉर्ड ग्यारह दिन में चार्जशीट दाखिल कर दी थी। चौदह दिन में फास्ट ट्रैक कोर्ट में केस की सुनवाई की मांग मंजूर कर ली गई है। वहीं पीड़िता के परिवार ने अब तक की कार्रवाई पर संतोष जताया है। जी हां, अगली बड़ी खबर है, नगर निगम का बड़ा फैसला, अवैध कॉलोनियों में रजिस्ट्री पर लगेगा ब्रेक, वेबसाइट पर अपलोड होगी इनकी सूची। हिसार से बड़ी खबर है, आपको बता दें अवैध कॉलोनियों में रजिस्ट्रियों के खेल पर अब पूरी तरह से रोक लगाने की तैयारी चल रही है। यू एल बी ने इसको लेकर नगर निगम से इन अवैध कॉलोनियों का सर्वे कर डाटा मांगा है। शहर में करीब बीस से ज्यादा अवैध कॉलोनियां हैं, जिसका नगर निगम के अधिकारी व सर्वे कर रिपोर्ट देंगे। जैसी सर्वे रिपोर्ट मिल जाएगी इसे यू एल बी की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा। वहीं अगली बड़ी खबर की बात करें, सोलह नवंबर से खुलेगी जी जे you classes के लिए चार चरण में बांटा शेड्यूल, जिसके अनुसार हॉस्टल्स और स्टूडेंट्स की होगी एंट्री गाइडलाइन की करनी होगी पालना। आपको बता दें हिसार से बड़ी खबर है, कोविड नाइन्टीन से स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स की पढ़ाई पर सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। जी जे यू ने भी सोलह नवंबर से कैंपस ओपन करने का फैसला लिया है। यूनिवर्सिटी की तरफ से जारी गाइडलाइंस के मुताबिक यूनिवर्सिटी के हॉस्टल्स में बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स रहते हैं। यूनिवर्सिटीज़ को पूरी तरह से खोलने की बजाय चार फेजेस में खोलने का फैसला लिया है। स्टूडेंट्स और हॉस्टल्स को फेज के अनुसार यूनिवर्सिटी कैंपस में आने की अनुमति दी जाएगी। जी हाँ, अगली बड़ी खबर फरीदाबाद से आपको बताएं, हरियाणा के सबसे बड़ी बार एसोसिएशन फरीदाबाद के वकीलों की नई टीम ने ली है शपथ। चुनाव में गड़बड़ी के आरोप लगे थे। आपको बता दें हरियाणा के सबसे बड़ी जिला बार एसोसिएशन के नवनिर्वाचित पदाधिकारियों ने गुरुवार को पद और गोपनीयता की शपथ ली। दूसरे पक्ष के प्रधान पद के उम्मीदवार जो प्रत्याशी रहे हैं एडवोकेट राजेश बैंसला ने चुनाव में गड़बड़ी का होने का आरोप लगाकर कोर्ट में जाने की बात कही थी। वहीं दस नवंबर को बार एसोसिएशन का चुनाव बार काउंसिल ऑफ इंडिया के आदेश पर दिल्ली बार एसोसिएशन के दो सदस्यों की निगरानी में हुआ था। चुनाव में विवेक उर्फ बॉबी रावत प्रधान, राजकुमार तंवर वरिष्ठ उप प्रधान, विकास भड़ाना उप प्रधान, नरेश रावत कोषाध्यक्ष, अरुण नागर सचिव के पद पर निर्वाचित हुए थे। जहां इसके साथ अगली बड़ी खबर है, आपको बता दें रोहतक से बड़ी खबर है, बिजली कर्मचारियों ने लंबित मांगों को लेकर किया है विरोध प्रदर्शन।
बेरी से खबर है, बिजली निगम कार्यालय के प्रांगण में यूनिट प्रधान बेरी भूपेंद्र यादव की अध्यक्षता में all India all Haryana power corporation workers union के कर्मचारियों ने अपनी मांगों एवं समस्याओं के समाधान कराने को दो घंटे का प्रदर्शन किया। प्रदर्शन के बाद अतिरिक्त मुख्य सचिव हरियाणा सरकार बिजली निगम के नाम बिजली निगम के एक्स ई एन को ज्ञापन सौंपा है। वहीं प्रदर्शन में प्रदेश सचिव सर्व कर्मचारी प्रभु दयाल, सुनील कुमार, यूनिट बेरी व नंद किशोर आदि मौजूद रहे थे। जी हां, आपको बता दें अगली बड़ी खबर चंडीगढ़ से। हरियाणा में फतेहाबाद सबसे प्रदूषित, पलवल में सबसे अच्छी हवा, जाने आपके अपने जिले का हाल। जी हां, आपको बता दें लगातार दूसरे दिन हरियाणा के अधिकांश जिलों में स्मॉग यानी धुंध से राहत मिली है। हालांकि सुबह के समय वातावरण में नमी अधिक होने के कारण प्रदूषित अधिक रहा है। वहीं आपको बता दें गुरुवार को फतेहाबाद जिले का प्रदेश का सबसे अधिक प्रदूषित शहर माना गया है। यहाँ वायु गुणवत्ता सूचकांक चार सौ पाँच दर्ज किया गया था। फतेहाबाद प्रदेश का एकमात्र शहर था जहाँ वायु गुणवत्ता सूचकांक यानी ए क्यू I चार सौ से अधिक रहा। इसके अलावा ग्यारह स्थानों पर वायु गुणवत्ता सूचकांक तीन सौ के पार रहा। हिसार। तो जी हाँ भाई बहनों, आप सभी के लिए हरियाणा की पच्चीस फटाफट खबरें कैसी लगी? खबरें अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर पहली बार चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, धन्यवाद।